खीर तो हम सभी अपने घर में बनाते हैं, लेकिन जो भंडारे में खीर मिलती है और जो हलवाई लोग खीर बनाते हैं, उस खीर का मज़ा ही अलग होता है। एकदम गाढ़ी, क्रीमी, मुंह में घुल जाने वाली खीर। तो आज आपके साथ ऐसी ही गाढ़ी, क्रीमी खीर की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले आप गैस पर एक बर्तन रखें और बर्तन में आप थोड़ा सा पानी डाल दें, लगभग दो चम्मच के करीब, और इसे इस तरीके से बर्तन में घुमा दें। इससे क्या होगा, जब आप इसमें खीर बनाएंगे तो खीर आपकी तले में चिपकेगी नहीं। और अब इस बर्तन में आप दूध डालें। तो ये मैंने एक लीटर फुल फैट क्रीम दूध लिया है। खीर के लिए अगर आप फुल फैट क्रीम दूध का इस्तेमाल करेंगे तो खीर बहुत ही टेस्टी बनती है। तो यहाँ पर अब हमें दूध को उबाल लेना है। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ हाई रखा है। हाई फ्लेम पर एक बार इसमें उबाल आने देते हैं, उसके बाद हम गैस का फ्लेम लो टू मीडियम करके इस खीर को कुक करेंगे। तो अब ये देखिए, जो दूध है उसमें उबाल आने लगा है। इसे बीच-बीच में इस तरीके से आप चलाते रहें। एकदम क्रीमी गाढ़ी टेस्टी खीर बनाने के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। ये देखिए, दूध में उबाल आ चुका है। तो अब आपको गैस का फ्लेम कर देना है लो। और अब हम चलते हैं चावल की तरफ। अब आपको बताती हूँ पहली टिप कि आपको इसमें चावल कैसे डालने हैं। तो ये देखिए, मैंने लिए हैं वन फोर्थ कप चावल, जो कि लगभग पचास ग्राम है। एक लीटर दूध में पचास ग्राम चावल काफ़ी होते हैं। इस तरीके के जो टूटे हुए चावल होते हैं ना, वो खीर के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। इनसे खीर एकदम गाढ़ी क्रीमी बनती है। इनका स्टार्च बहुत ही आसानी से खीर में घुल जाता है और दूध एकदम गाढ़ा हो जाता है और रबड़ी जैसी खीर हमारी तैयार होती है। और चावल को आपको खीर में कैसे डालना है ये देखिए, ये जो चावल हैं इन्हें अच्छी तरीके से चार पांच बार धोकर मैंने इन्हें पच्चीस मिनट के लिए भीगने के लिए रख दिया था और ये चावल अच्छी तरह पच्चीस मिनट बाद भीग चुके हैं। चावल अच्छी तरह फूल गए हैं। इसमें से मैंने दो चम्मच चावल अलग निकाल दिए हैं। ये मैंने क्यों निकाले हैं ये मैं आपको अभी बताऊंगी। तो पहले तो हम ये जो चावल हैं इन्हें डाल देते हैं दूध के अंदर। जब भी आपको खीर बनानी हो तो इस बात का ध्यान रखें कि चावल को हमेशा बीस पच्चीस मिनट पहले भिगो दें और फिर ये भीगे हुए चावल ही आप दूध में डालें। इससे खीर पहली बात तो जल्दी बन जाती है और दूसरी बात खीर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, खीर एकदम गाढ़ी गाढ़ी बनती है। दूध में चावल डालने के बाद इन्हें अच्छी तरीके से इस तरह हिला दें, मिक्स कर दें, क्योंकि चावल कच्चे हैं ये तली में बैठ जाते हैं। तो दूध को इस तरीके से आप हिलाते रहें। दूध को नीचे तले में चमचा लगाते हुए आपको चलाना है। अब जो हमने चावल दो चम्मच बचा के रखे थे उनका क्या करना है वो देख लेते हैं। ये देखिए, जो हमने दो चम्मच चावल बचाए हैं इन्हें हम डालेंगे मिक्सी के जार के अंदर। चावल के साथ ही मैंने दो चम्मच पानी डाल दिया है। अब जार का ढक्कन बंद करें और ये जो चावल हैं इन्हें पीसकर तैयार कर लें।
तो ये देखिए, मैंने चावल को पीसकर तैयार कर लिया है। अब ये दो चम्मच पिसे हुए चावल आपकी खीर में एक अमेजिंग टेस्ट ऐड करेंगे। आपकी खीर को एकदम रबड़ी जैसा गाढ़ा और क्रीमी बना देंगे। अब ये पिसे हुए जो चावल हैं, इन्हें हम डाल देंगे इस खीर के अंदर। तो ये हमने डाल दिए और बस अब एक बार फिर से अच्छी तरीके से इसे चला दें। और अब लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें खीर को पकाना है। बीच बीच में इसे हम चलाते रहेंगे। और अभी तो आपको लग रहा होगा बहुत ही पतली खीर है, क्योंकि अभी जो चावल है वो कुक नहीं हुए हैं। तो अच्छी तरीके से इन्हें पकने देते हैं। बीच बीच में खीर को चलाना बहुत ही ज़रूरी होता है, वरना हो सकता है कि ये तले में चिपक जाए और साइड में जो मलाई जमती जा रही है उसे खीर में ही मिक्स करते जाएंगे। अब आपको गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखना है और इस खीर को आपको कुक करना है। बस ध्यान रखें कि गैस का फ्लेम हाई ना करें। अब जो चावल हैं धीरे धीरे फूलने लगे हैं, लेकिन अभी पूरी तरीके से ये नहीं पके हैं, तो इन्हें अच्छी तरीके से पकने देते हैं। और अब हम क्या करते हैं कि दूसरी तरफ इस खीर के लिए थोड़े से ड्राई फ्रूट्स तैयार कर लेते हैं। अब मैंने गैस पर एक पैन रखा है और इसमें एक चम्मच घी डाल दिया है। घी को मेल्ट होने देते हैं और जब घी मेल्ट हो जाए, गर्म हो जाए, तो आप इसमें डालें ड्राई फ्रूट्स। तो ये मैंने लिए हैं टू टेबल स्पून बारीक कटे हुए काजू, टू टेबल स्पून बारीक कटे हुए बादाम, ये भी इसमें हम डाल देंगे। और साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ टू टेबल स्पून किशमिश। अब हमें ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं इन्हें घी में रोस्ट करना है। ड्राई फ्रूट्स तो आप सभी ज़्यादातर अपनी खीर में डालते ही हैं, तो एक बार इस तरीके से घी में रोस्ट करके खीर में ड्राई फ्रूट्स डालें, खीर बहुत ही टेस्टी बनेगी। बहुत ज़्यादा देर तक रोस्ट ना करें, लगभग एक डेढ़ मिनट तक रोस्ट करें और फिर इन्हें आप निकाल लें। तो बस इन्हें निकाल लेते हैं। और अब ये देखिए, जो खीर है पहले से गाढ़ी हो गई है, एकदम मलाईदार हो गई है, लेकिन जो चावल हैं अभी वो पूरी तरीके से तैयार नहीं है। क्यों तैयार नहीं है? देखिए, चावल फूल तो चुके हैं, लेकिन जो दूध है और चावल है वो अभी एक साथ नहीं हुए हैं। ये देखिए, जब हम इसे गिरा रहे हैं तो चावल अलग गिर रहे हैं और दूध अलग गिर रहा है। इसका मतलब अभी हमें खीर को और पकाना है, तो थोड़ी देर के लिए इसे अभी और पकने देते हैं। अब मैंने गैस का फ्लेम मीडियम किया हुआ है और मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर इसे और पकाया है लगातार चलाते हुए। और ये देखिए, अब जब हम खीर को गिरा रहे हैं तो चावल और दूध एक साथ हो चुके हैं, एक साथ गिर रहे हैं। इसका मतलब हमारी खीर परफेक्टली कुक हो चुकी है, एकदम गाढ़ी गाढ़ी रबड़ी जैसी ये खीर तैयार हो रही है, बहुत ही बढ़िया। तो बस अब इस स्टेज पर हम क्या करेंगे, जो हमने ड्राई फ्रूट्स तैयार किए थे वो इसमें डाल देंगे। और अब ये मैं इसमें डाल रही हूँ केसर वाला दूध। दस बारह केसर के धागे दूध में भिगो दिए थे, ये मैं इसमें डाल रही हूँ। इससे अच्छा कलर आ जाता है और टेस्ट भी अच्छा आता है। अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं डालना चाहें तो स्किप करें।
अब यहाँ मैंने थ्री टेबल स्पून नारियल डाला है, सूखा नारियल घिस के डाला है। अब ये चार पाँच इलायची दरदरी कूट के इसमें ऐड कर दी, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाएगा। सारी चीज़ों को मिक्स कर दें और ये देखिए एकदम गाढ़ी गाढ़ी रबड़ी जैसी मलाईदार खीर हो चुकी है तैयार। इस खीर को देखकर कोई कह ही नहीं सकता कि ये खीर हमने अपने घर में खुद बनाई है। लग रही है ना एकदम हलवाई जैसी भंडारे वाली खीर। तो बस अब आप इसे दो मिनट तक और कुक कीजिए और बस अब हम इसमें डालेंगे चीनी। अब मैंने इसमें डाली है आधा कप चीनी। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार थोड़ी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी को अच्छी तरीके से खीर में आपको मिक्स कर लेना है और चीनी डालने के बाद आपको दो तीन मिनट तक इस खीर को अभी और पकाना है। तो अभी आप गैस का फ्लेम ऑफ ना करें। तो यहाँ पर इसे दो तीन मिनट अच्छी तरीके से और पका लेते हैं। चीनी डालने के बाद दो तीन मिनट तक खीर को ज़रूर पकाएं ताकि चीनी भी जल्दी से मेल्ट हो जाए और खीर का टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच पिस्ता, जो कि खीर में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो ये पिस्ता डाल दिए, इन्हें भी मिक्स कर देते हैं। खीर में ड्राई फ्रूट्स आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कोई भी डाल सकते हैं। जो ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद है वो डालिए, जो नहीं पसंद उन्हें स्किप कर दें। अब देखिए खीर जो है वो पूरी तरह तैयार हो गई है। तो बस इस स्टेज पर अब आपको गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। ये देखिए एकदम क्रीमी गाढ़ी बहुत ही बढ़िया खीर हमारी बन चुकी है। तो बस अब फ्लेम ऑफ करेंगे, क्योंकि जब आप फ्लेम ऑफ करेंगे तो थोड़ा ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ी हो जाएगी। तो अब यहाँ मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया है और खीर को हम सर्व कर लेते हैं। ये देखिए एकदम गाढ़ी गाढ़ी क्रीमी खीर लग रही है ना, बहुत ही मज़ेदार आ रहा है ना इसे देखकर आपके मुंह में भी पानी। तो सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने आपको बताए हैं इस गाढ़ी क्रीमी मलाईदार खीर को बनाने के। तो आप भी अपने घर इसी तरीके से ये खीर बनाएं, इसे सर्व करें और ऊपर थोड़े ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश करें। ये देखिए बहुत ही यम्मी। तो इस सावन में ये खीर बनाना तो बनता ही है। तो आप भी अपने घर ये खीर ज़रूर बनाएं, आपके फैमिली मेम्बर्स को ये बेहद पसंद आएगी। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार खीर पसंद आई तो लाइक, कमेंट और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।